राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है अच्छे हो गए मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। आज हम Asia cup के ऐसे 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे, जो कि लगभग सारे एग्ज़ाम में आने वाले हैं। आपका दिल्ली पुलिस हो गया, यूपीएसआई हो गया, यूपी कांस्टेबल हो गया, जितने भी एग्ज़ाम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, एसएससी, रेलवे, सब में ये प्रश्न आ सकते हैं, क्योंकि ये जीके और करंट के प्रश्न है दोस्तों। तो समय न बर्बाद करते हुए चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। Asia cup का पहला मैच कब खेला गया था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ बयासी, बी उन्नीस सौ तिरासी, सी उन्नीस सौ चौरासी, डी उन्नीस सौ बानवे। तो जो सही ऑप्शन है दोस्तों वो है ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ चौरासी में दोस्तों Asia cup भारत और श्रीलंका के बीच में खेला गया था पहली बार। पाकिस्तान ने मैच को सात विकेट से जीता था। दोस्तों याद रखिएगा, पहला मैच जो खेला गया था उसमें पाकिस्तान ने मैच को सात विकेट से जीता था। लेकिन ये फाइनल वाला मैच नहीं है दोस्तों, ये पहला मैच है। फाइनल जो था वो भारत ने जीता था। तो पाकिस्तान ने पहला मैच सात विकेट से जीता था। कभी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि Asia cup का पहला मैच कब खेला गया था, तो 1984 में खेला गया था, जो कि पाकिस्तान ने श्रीलंका से सात विकेट से जीता था। चलते हैं प्रश्न नंबर दो की ओर दोस्तों। Asia cup का सर्वाधिक खिताब जीतने वाला देश कौन है? A Sri Lanka, B Bangladesh, C Bharat, D Pakistan. तो ऑप्शन सी सही है दोस्तों। भारत ने Asia cup का सर्वाधिक खिताब जीता है अब तक, जो कि आठ बार भारत ये खिताब जीत चुका है दोस्तों, जो कि उसने पहली बार जीता था 1984 में, दूसरी बार जीता 1988 में, तीसरी 1990 में, चौथी उन्नीस सौ पचानवे में, पांचवी 2010 में, और उसके बाद दोस्तों 2016 में, फिर जीता 2018 में, और आठवीं बार अभी 2023 में दोस्तों भारत ने ये खिताब जीता है। तो अब तक ये खिताब दोस्तों आठ बार जीता है, आठ बार। चलते हैं प्रश्न नंबर तीन की ओर दोस्तों। Asia cup का सबसे सफल बल्लेबाज कौन है? Option A Sanath Jayasuriya, option B Virat Kohli, option C M S Dhoni, option D इनमें से कोई नहीं। तो जो सही जवाब है दोस्तों वो है option A Sanath Jayasuriya. Asia cup का सबसे सफल बल्लेबाज दोस्तों सनत जयसूर्या है। ये दोस्तों इतिहास के सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं, जिन्होंने 25 मैच में 1220 रन बनाए हैं, जिसका औसत तिरपन पॉइंट जीरो चार का है दोस्तों। इनके नाम सबसे अधिक शतक भी हैं, जो कि छः शतक हैं। इन्होंने अब तक सबसे ज़्यादा छः शतक लगाए हैं और सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं वो हैं दोस्तों 1220।
53 की औसत से 53.04 की औसत से। चलते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर चार पर। प्रश्न नंबर चार, Asia cup में सबसे अधिक मैच खेलने वाला खिलाड़ी कौन है? तो दोस्तों ऑप्शन ए है रोहित शर्मा, ऑप्शन बी है मुरलीधरन, ऑप्शन सी है बाबर आजम, ऑप्शन डी है विराट विराट कोहली। तो दोस्तों जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए रोहित शर्मा। रोहित शर्मा ने दोस्तों अब तक 28 मैच खेले हैं, तो जो सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले बल्लेबाज हैं, खिलाड़ी हैं, वो हैं रोहित शर्मा। अब चलते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच की ओर। प्रश्न नंबर पाँच है दोस्तों, Asia cup 2023 में प्लेयर ऑफ द सीरीज का खिताब किसने जीत जीता, जो कि अभी हुआ है दोस्तों। ऑप्शन ए है कुलदीप यादव ने, ऑप्शन बी है कुमार संगकारा, ये दोस्तों थोड़ा गलत हो गया है, ये है कुमार संगकारा, ये वाला वो डंडा कट जाएगा दोस्तों। ऑप्शन सी है मोहम्मद सिराज, ऑप्शन डी है विराट कोहली। तो जो सही आंसर है दोस्तों वो है कुलदीप यादव ने। जो प्लेयर ऑफ द सीरीज का खिताब जीता है दोस्तों वो अभी हाल ही में कुलदीप यादव ने जीता है। और जो भी दोस्तों प्लेयर ऑफ द सीरीज का खिताब जीतता है उसे बारह लाख अड़तालीस हज़ार की धनराशि भी मिलती है, जो कि अभी इन्हें मिली है। कितने की धनराशि मिलती है? बारह पॉइंट अड़तालीस लाख। चलते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर छः की ओर। प्रश्न नंबर छः है दोस्तों, Asia cup 2023 में भारत के लिए सर्वाधिक स्कोर करने वाले खिलाड़ी कौन है? A Shubman Gill, B Rohit Sharma, C Virat Kohli, D Ishan Kishan. तो जो सही ऑप्शन है दोस्तों वो है ऑप्शन ए, वो है शुभमन गिल। 2023 में Asia cup में शुभमन गिल ने सबसे ज़्यादा स्कोर किया है दोस्तों। इन्होंने छः मैच में 302 रन बनाए हैं, जिसमें एक शतक है, दो अर्धशतक। छः मैच में 302 रन, एक शतक, दो अर्धशतक। चलते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर सात की ओर। सात है, Asia cup 2023 में भारत के लिए सर्वाधिक अर्धशतक लगाने वाला खिलाड़ी कौन है? ऑप्शन ए है दोस्तों रोहित शर्मा, बी है दोस्तों विराट कोहली, सी है गिल और डी है दोस्तों हार्दिक पांड्या। तो जो सही ऑप्शन है दोस्तों वो है ऑप्शन ए रोहित शर्मा। रोहित शर्मा ने दोस्तों 2023 Asia cup में सबसे ज़्यादा अर्धशतक लगाए हैं। अब चलते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर आठ।
Asia cup में सबसे कम उम्र में शतक बनाने वाला बल्लेबाज कौन है? ए कुशल जनित, बी श्रीलंका के Dimuth Karunaratne, C Babar Azam, D M S Dhoni. तो इसका सही उत्तर है दोस्तों दिमुथ करुणारत्ने, जो कि श्रीलंका के हैं दोस्तों। उन्नीस सौ छियानवे के फाइनल में दोस्तों श्रीलंका और भारत के बनाम हुआ था, उसमें इन्होंने दोस्तों 17 वर्ष 112 दिन की आयु में शतक बनाया था। तो सबसे कम उम्र में शतक बनाने का खिताब इनके पास है दोस्तों। चलते हैं प्रश्न नंबर 9 की ओर दोस्तों। Asia cup 2023 में भारत के लिए सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन है? A Mohammed Siraj, B Kuldeep, C Bumrah, D Chahal. ये वाला आंसर तो मुझे लगता है दोस्तों आप गैस कर ही चुके होंगे। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मोहम्मद सिराज। दोस्तों इन्होंने अभी पाँच मैच में दस विकेट लिए हैं और फाइनल में इन्होंने छः विकेट लिए थे, तो अभी ये काफ़ी चर्चा में है। तो जो सही ऑप्शन है वो है मोहम्मद सिराज। अब चलते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर लास्ट और दस की ओर। प्रश्न नंबर दस है दोस्तों, Asia cup 2023 की विजेता, विजेता टीम को कितनी धनराशि दी गई है? ऑप्शन ये है दोस्तों 1.24 करोड़, बी 1.50 करोड़, सी 1.73 करोड़, डी या 1 करोड़। तो दोस्तों जो सही ऑप्शन है वो है 1.24 करोड़, ऑप्शन ए। विजेता टीम को दोस्तों एक करोड़ चौबीस लाख रुपए दिए गए हैं। याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे हम ये भी याद कर लेते हैं कि जो उप विजेता टीम होती है उसको बासठ लाख इकतीस हजार रुपये दिए गए हैं, sixty two point three one lakh. ये दोस्तों याद रखिएगा, ये हमारे दस प्रश्न हैं ऐसे जो कि किसी भी एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देख देखने के लिए धन्यवाद। उम्मीद है ये प्रश्न आपके काम आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। All the best, best of luck.